Very good afternoon to all. I am Ravika from SIMT Nakodar. बच्चे, हम जो है कंसेप्ट कर रहे थे sustainable development का। इसमें हमने सस्टेनेबल का मतलब किया था और sustainable development का किया था। सस्टेनेबल का मतलब था capacity to continue in the near future, और sustainable development का मतलब है present type of economic development is not sustainable. Means हमने जो है sustainable development का सिंपल वर्ड में मीनिंग है हमने रिसोर्सेज को यूज़ करना है लेकिन फ्यूचर्स के रिसोर्सेज को डिप्लीट किए बिना। ठीक है, डेफिनेशन जो है sustainable development की हमने की थी। ठीक है, इसमें हमने जो है दो प्रिंसिपल्स जो थे वो किए थे। एक जो है डेवलपमेंटल, इसमें जो है हमने बेसिक ह्यूमन नीड्स या reasonable standard of welfare for living being जो है वो देखना था। Then हमने अचीव करना है इक्विटेबल स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग, इसमें जो है विद इन या अमंग ग्लोबल पॉपुलेशंस जो है वो है। ठीक है, नेक्स्ट जो थे वो हम कर रहे थे सस्टेनेबिलिटी। सस्टेनेबिलिटी का मतलब है प्रिजर्वेशन। प्रिजर्वेशन किसकी? नेचुरल रिसोर्सेज की। अब ये जो प्रिजर्वेशन है ये हमने आज के लिए ही नहीं, लेकिन हमने ये जो है फॉर the future जो है वो करनी है। ठीक है, इसमें जो है cares regarding potential difference, disruptions, biodiversity, regenerative capacity जो है लोकल या ग्लोबल इकोलॉजी की, ठीक है, वो क्या है, इसमें जो है कोई अंडरमाइनिंग नहीं है पॉसिबिलिटी जो हमारे फ्यूचर जनरेशन्स की थी कि हमने इसमें अटेन करना है सिमिलर और इम्प्रूव्ड स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग। इसमें जो है रनिंग डाउन नेचुरल रिसोर्सेज जो हैं, स्टॉक्स क्या हैं, पॉल्यूशन क्या है या लोड्स क्या हैं, ठीक है, वो हमने देखना है। ठीक है, नेक्स्ट आज जो हमने टॉपिक करना है वो करना है फीचर्स ऑफ sustainable development. अगर हम फीचर्स की बात करते हैं, एक sustainable development जो है वो पॉसिबल कैसे है। सबसे पहले ये जो है एथिकल गाइडिंग प्रिंसिपल्स होते हैं। एथिकल गाइडिंग प्रिंसिपल्स क्या होते हैं कि जो हमारे को एथिक्स के ऊपर जो है चलना बताते हैं। ऑब्वियसली अगर से हम नेचर को लेते हैं तो उन्हें पॉल्यूट करना जो है वो अच्छी बात नहीं है। जो हम नेचर को ले रहे हैं, यूज़ कर रहे हैं, तो उससे सेव करना भी हमारा ही एथिक्स में आता है, यानी कि जो हम ले रहे हैं तो हम उसे ख़राब ना करें। तो जैसे कि डेमोक्रेसी है, सोशल जस्टिस है, तो अलग-अलग इंटरप्रिटेशंस जो हैं वो हम दे सकते हैं। ठीक है, एंथ्रोपोसेंट्रिक, एंथ्रोपोसेंट्रिक जो होता है ये प्लेसेस होते हैं जहाँ पे ह्यूमन बीइंग्स या उनके वेलफेयर के बारे में, ठीक है, सोचा जाता है, लेकिन सबसे पहले जो है वो एनवायरनमेंट को जो है प्रेफरेंस दी जाती है, क्योंकि अगर जो एनवायरनमेंट नहीं है तो ह्यूमन भी नहीं है। ठीक है, ह्यूमन के होने से या ना होने से इन्वायरमेंट को फ़र्क नहीं पड़ता, लेकिन इन्वायरमेंट के होने से या ना होने से जो है ह्यूमन को फ़र्क पड़ता है। तो अगर जो हम बात करते हैं, हम इन्वायरमेंट के ऊपर डिपेंड करते हैं, इन्वायरमेंट हमारे ऊपर डिपेंड नहीं करता। तो इसलिए जो है इन्वायरमेंट के कंसेप्ट को या इन्वायरमेंट की सस्टेनेबिलिटी को ज़्यादा प्रेफरेंस दी जाती है एज़ कंपेयर टू ह्यूमंस। ठीक है, नेक्स्ट जो है वो है फिजिकल सस्टेनेबिलिटी। फिजिकल सस्टेनेबिलिटी का मतलब क्या है कि हमने जो है क्या करना है, रिकॉग्नाइज करना है। रिकॉग्नाइज की जहाँ पे हमें पता होनी चाहिए कि लिमिट्स जो हैं वो नेचर की क्या हैं, और इसमें जो है हमें मीन्स ये नहीं है कि हमारे देश में किसी एक पार्ट में जो है वो हमने बैलेंस बना के रखना है। इसमें जो है पूरा का पूरा वर्ल्ड इन्वायरमेंट जो है वो किसी एक देश से, एक साम्राज्य से नहीं बनता। अगर जब हम एनवायरनमेंट की बात करते हैं तो एनवायरनमेंट में पूरा वर्ल्ड, पूरा यूनिवर्स जो है वो जुड़ा है। ठीक है, तो इसको जो है संजो के रखना, ये जो है नेचर को ही नहीं लेकिन पूरे के पूरे ग्लोबल या इकोलॉजिकल बैलेंस होगा तो ही हमारा एनवायरनमेंट जो है वो फिजिकली सस्टेनेबल होगा। नेक्स्ट जो है वो है ग्लोबल इक्विटी। ग्लोबल इक्विटी का मतलब क्या है, इन्वायरमेंटल बेनिफिट्स। ठीक है, इन्वायरमेंटल बेनिफिट्स जो होते हैं ये इक्विटेबल होते हैं या ये डिस्ट्रीब्यूट किए जाते हैं किसके द्वारा, प्रेजेंट जनरेशन के द्वारा। इन्वायरमेंट के जो बेनिफिट्स हैं, जैसे कि अगर हम बात करते हैं सन की, तो सन जो है या जो सन रेज हैं वो हर एक घर के ऊपर या हर एक एरिया के ऊपर जो है इक्वली पड़ती हैं या इक्वली डिस्ट्रीब्यूट है। ठीक है, तो इन्वायरमेंट का जो बेनिफिट है वो सिर्फ एक पर्सन को नहीं, पूरे के पूरे वर्ल्ड में जो है वो क्या है, इक्वल है। लेकिन हम अपनी एक्टिविटीज़ के कारण इन्हें क्या कर रहे हैं, हम पॉल्यूट कर रहे हैं, जो कि क्या है, बहुत ही गलत बात है। अब जो एनवायरनमेंट के बेनिफिट्स हैं ये हमने डिस्ट्रीब्यूट करने हैं प्रेजेंट जनरेशन में या एनवायरनमेंट में, तो ये जो एनवायरमेंटल बेनिफिट्स हैं ये इक्वली डिस्ट्रीब्यूट होते हैं। तो ग्लोबल इक्विटी यानी कि ये सिर्फ एक देश में नहीं, राज्य में नहीं, लेकिन पूरे के पूरे वर्ल्ड में जो एनवायरनमेंट है वो इक्वली जो है डिस्ट्रीब्यूट हो रहा है। नेक्स्ट जो है वो inter generation equity. Inter generation equity का मतलब क्या है कि हम जनरेशन टू जनरेशन जो है इक्वल जो है एनवायरनमेंट दे रहे हैं। अब हम बोलते हैं कि जो हमारे आ, पिछले पर्सन्स थे या जो हमारे दादा था, परदादे थे, तो उन्होंने क्या किया, पेड़ लगाए, तो वो जो पेड़ है वो उन्होंने उनको तो फ्रूट्स या क्लीन एनवायरनमेंट दिया, लेकिन साथ ही साथ उन्होंने जो है ये एनवायरनमेंट, अगर जो वो पेड़ आज भी लगे हैं तो वो पेड़ भी हमें आज क्या कर रहे हैं, क्लीन या प्योर एयर जो है वो प्रोवाइड कर रहे हैं। तो ये क्या है, इंटर जनरेशन की, वो जनरेशन टू जनरेशन चलते रहेंगे, लेकिन अगर हम उन्हें काटे नहीं तो ठीक है, अगर जो हम पेड़ लगा नहीं रहे तो हमें उन्हें काटना भी नहीं चाहिए। और अगर जो आप कोई पेड़ काटते हो तो उसकी जगह पे आप एक नया पेड़ जो है वो लगाओ, ठीक है। तो ताकि जो एनवायरनमेंट है वो जनरेशन टू जनरेशन क्या हो जाए, ट्रांसफ़र हो जाए। अब बोलते हैं एनवायरमेंटल रिसोर्सेज जो होते हैं या इकोनॉमिक वेलफेयर जो है वो सिर्फ आज के ही लिए ही नहीं या आज की जनरेशन के लिए ही नहीं बल्कि फ्यूचर की जनरेशन के लिए भी इक्वल होना चाहिए और ये एटलीस्ट इक्वली प्रेजेंट होना चाहिए, ठीक है। किसको, जो हमारी नेक्स्ट जनरेशन है उनको भी। यानी कि इसका मतलब ये नहीं है कि आपको मिला दैट्स ओके, ठीक है, लेकिन आपने जो है खुद यूज़ करके बाकियों के लिए नहीं छोड़ना, ऐसा नहीं है। जे आप आज के टाइम में खुद एक अच्छा एनवायरनमेंट ले रहे हो तो वो किसके कारण ले रहे हो, अपने प्रीवियस जनरेशन्स के कारण, यानी कि जो हमारे दादा परदादा या पुराने लोग थे, ठीक है। तो अगर जब वो हमारे लिए एक अच्छा एनवायरनमेंट छोड़ के गए हैं तो हमारी भी ये ड्यूटी है कि जो अपकमिंग जनरेशन्स हैं उनके लिए भी हम एक अच्छा एनवायरनमेंट जो है या पॉल्यूशन फ्री जो अर्थ है वो देकर जाएँ, ठीक है। अगर जो पॉल्यूशन फ्री नहीं है तो एटलीस्ट लेस पॉल्यूटेड जो है वो हम देकर जाएँ, ठीक है। तो ये जो हमारे फीचर्स हैं sustainable development के, कि हमें जो है एथिकल गाइडिंग प्रिंसिपल्स जो हैं वो देने चाहिए, हमें जो है ह्यूमन के वेलफेयर से पहले जो है एनवायरनमेंट का वेलफेयर सोचना चाहिए, क्योंकि ताकि हम अपने ही सर्वाइवल को कंटिन्यू कर सकें। हम जो है फिजिकल सस्टेनेबिलिटी की बात करते हैं जिसमें हमने लिमिट्स जो हैं वो देखे हैं, नेचर जो है वो देखा है, इसमें ग्लोबल या इकोलॉजिकल बैलेंसेस जो हैं वो देखने हैं, इसमें हमारे पास ग्लोबल इक्विटी है, एनवायरमेंटल बेनिफिट्स हैं, ठीक है, जो क्या है इक्वली डिस्ट्रीब्यूट हैं प्रेजेंट जनरेशन में, ठीक है। ये जो होते हैं ये इकोनॉमिक वेलफेयर जो है ये अवेलेबल हैं फ्यूचर्स जनरेशन के लिए और इसमें जो है ये लीस्ट प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। एटलीस्ट ये हमें आज के लिए ही नहीं लेकिन हमें आने वाले फ्यूचर्स के लिए भी, अपकमिंग जनरेशन के लिए भी इक्वली ही बनाने हैं। तो बच्चे आज के लिए इतना ही, कोई भी प्रॉब्लम है आप पूछ सकते हैं। Thank you class.